Hello guys, welcome back to my channel krishnaloveart। तो देखिए आज हम इस तरीके की ब्यूटीफुल सी ड्रेस गोपाल जी के लिए बनाएंगे। ये देखिए बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन है। आप इस तरीके का डिज़ाइन बहुत ही इजीली बना करके तैयार कर सकते हैं। देखिए चाहे आप फर्स्ट टाइम भी इस तरीके का डिज़ाइन डाल करके ड्रेस बनाएंगे तो भी आप बहुत ही इजीली बना करके तैयार कर लेंगे। तो आप वीडियो को पूरी एंड तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप बिल्कुल करके ना देखें। देखिए बहुत ही इजीली मैंने आपको इसको बनाना बताया है, तो आप बहुत ही इजीली बना करके इसको रेडी कर लेंगे किसी भी साइज़ के laddu gopal ji के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले गाइस आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं laddu gopal ji के लिए इस तरीके की ब्यूटीफुल सी winter dress. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने चोली ले ली है, ये रेडी चोली है। इससे पहले मैंने इस चोली की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है, आप जा कर के चेक कर लीजिए कि ये चोली किस तरीके से बनाएंगे। तो चलिए आगे का काम हम शुरू करते हैं अब। तो देखिए चोली के हम साइड से यहाँ पर इसका डिज़ाइन डालना शुरू करेंगे। आर्म होल की साइड से पहले हम इसका बेस बनाएंगे चोली का। तो यहाँ से शुरू करते हैं, इसके साइड के साइड से शुरू करते हैं इसको हम। तो यहाँ पर मैंने वूल ले लिया है, अपने वूल पर नॉट लगा लेते हैं सबसे पहले और इसका हम बेस बनाएंगे सबसे पहले। तो साइड से हम इसको हम यहाँ पर वूल को लेकर के यहाँ पर धागा में सबसे पहले हम नॉट लगा लेंगे। देखिए एक नॉट लगा लेंगे हम इसमें सबसे पहले, एक दो तीन। देखिए तीन चेन हमने इसमें बना ली है। तीन चेन बनाने के बाद अब सेम चेन में एक बार और हम डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए डबल क्रोशिया एक बार हो गया। नेक्स्ट चेन में भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इससे नेक्स्ट चेन में भी दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो हम हर एक चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इसी तरीके से रो को कंप्लीट करेंगे। तो देखिए रो मैंने कंप्लीट कर ली है, रो के एंड में हम आ गए हैं यहाँ पर। अब इसको हम जो हमने फर्स्ट तीन चेन बनाई थी उसकी फर्स्ट स्टिच फर्स्ट चेन में डाल करके इसको स्लिप स्टिच कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से आएगा। यहाँ से हमारा ड्रेस का घेरा स्टार्ट होगा। ये देखिए इस तरीके से आएगा। हर एक चेन में हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाया है। अब हम यहाँ से सेकेंड रो स्टार्ट करेंगे।
तो तीन की चेन ले लेते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर। वन, टू और थ्री। थ्री चेन हमने ले ली है। हम देखिए हम सेम जगह पर नहीं बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में हम इसमें बनाएंगे। इस सेम चेन छोड़ करके नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक बार डबल क्रोशिया बनाया। अब देखिए जो हमारी यही चेन है जिसमें हमने डबल क्रोशिया बनाया है, इसके साथ में जो नीचे चेन आएगी उसमें हमें फ्रंट पोस्ट करना है। फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना दिया। अब एक बार और नेक्स्ट चेन में से डबल क्रोशिया बनाएंगे, फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया। तो दो बार हमने डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट किया है। अब हम इस सेम चेन में जिसमें हमने बनाया था उसी में ही हम चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे, फ्रंट पोस्ट नहीं करेंगे, चेन में बनाएंगे। अब इसके साथ वाली चेन में बनाएंगे डबल क्रोशिया। तो दो बार हमारा डबल क्रोशिया हो गया, दो बार हमारा फ्रंट पोस्ट हो गया। सेम चेन में जो हमारा सेम नीचे की साइड चेन आएगी उसमें डाल करके फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। ऐसा दो बार करेंगे। दो साथ की चेन में हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया कर लेंगे। तो इसी तरीके से इस रो को भी कंप्लीट करेंगे। दो चेन लेंगे और फ्रंट पोस्ट बनाएंगे, दो चेन लेंगे, फिर दो चेन में फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। तो इसी तरीके से पूरे रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए रो को कंप्लीट करने के बाद ये देखिए इस तरीके से आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको फर्स्ट चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर मेरे लास्ट के भी दो फ्रंट पोस्ट आए हैं, दो हमने स्टार्टिंग में चेन ली थी, तो यहाँ पर फर्स्ट चेन में डाल करके इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। जोड़ दिया। तो अब हम यहाँ पर तीन चेन ले लेंगे फिर से, एक दो तीन, और ये हमारा थर्ड रो हो रहा है। अब देखिए सेम प्लेस पे ना लेकर के नेक्स्ट चेन में लेंगे, एक बार डबल क्रोशिया लेंगे, फिर एक बार और डबल क्रोशिया लेंगे। तो देखिए तीन बार हमारे डबल क्रोशिया हो गए। अब सेम हमारा जो डबल क्रोशिया लिया है हमने सेम नीचे वाले चेन में लेकर के फ्रंट पोस्ट कर देंगे। फ्रंट पोस्ट की जगह हम फ्रंट पोस्ट ही करेंगे। ये देखिए तो इसी तरीके से आठ राउंड को कंप्लीट करेंगे। दो हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए दो डबल क्रोशिया हमने बना लिए हैं। सेम सेम चेन में नीचे की साइड जा कर के फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से लेंगे और इसको फ्रंट पोस्ट कर देंगे और साथ वाली चेन में भी हम इस तरीके से फ्रंट पोस्ट कर देंगे।
अब हम इसके साथ दो सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से अपने पूरे राउंड को कंप्लीट करेंगे और जितनी भी रो आपको कंफर्टेबल हो उतनी रो आप बनाएं। दो फ्रंट पोस्ट, दो क्रोशिया, दो फ्रंट पोस्ट। अब नेक्स्ट रो में हम इस तरीके से करेंगे, तीन डबल क्रोशिया हमारे हो जाएंगे, दो सेम फ्रंट पोस्ट करते जाएंगे। फिर नेक्स्ट रो में चार फ्रंट पोस्ट, सॉरी चार डबल क्रोशिया बनाएंगे और दो फ्रंट पोस्ट करेंगे। तो इसी तरीके से ये देखिए फ्रंट पोस्ट की रो हमारी इसी तरीके से चलती जाएगी। हमारे जो डबल क्रोशिया हैं वो वो एक एक इंक्रीज़ होते जाएंगे। तो इसी तरीके से पूरी राउंड को राउंड को कंप्लीट हम करेंगे। देखिए राउंड कंप्लीट कर लेते हैं, इसमें रो आगे की तैयार करते हैं। तो देखिए मैंने ये सारी रो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। ये देखिए इस तरीके से ये बेस बन करके हमारा तैयार हो जाएगा। ये देखिए जिस जिसे हमने फ्रंट पोस्ट बनाई है, तो फ्रंट पोस्ट बनाने की वजह से ये देखिए हमारे ये ड्रेस की इस तरीके से कलियां बनेंगी। तो देखिए इस तरीके से ये कलियां बन करके हमारी तैयार है। ब्यूटीफुल सा बेस डिज़ाइन हमारा तैयार है। ये देखिए इस तरीके से। तो हम इसमें नेक्स्ट अपनी वूल स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर मैं येलो कलर की वूल स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पर हम वाइट कलर का धागे को कट कर देंगे। तो यहाँ पर मैं इसको कट कर देती हूँ और इधर से ही हम अपना येलो कलर का धागा स्टार्ट कर देंगे। इस तरीके का बेस बनाना मैंने आपको इससे पहले वीडियो में भी बता रखा है, तो आप उस तरीके का बेस बना करके भी तैयार कर सकते हैं। आप जिस भी तरीके का आपको कंफर्टेबल हो आप इस तरीके का बेस सिर्फ आप इसमें बना करके तैयार करें। फिर उसके बाद ही हम अपना नेक्स्ट जो डिज़ाइन है उसको कंटिन्यू करना है। तो आप बेस अपने हिसाब से किसी भी तरीके से रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम यहाँ पर ये नॉट लगा लिए मैंने येलो वूल में। तो इसको मैं यहाँ पर एक एक और चेन लेकर के इसको धागे को सिक्योर कर देती हूँ। तो यहाँ पर एक स्लिप स्टिच से मैंने ये नॉट लगा ली है येलो वूल में अपने। तो यहाँ पर अब हम एक चेन मैंने ले ली। देखिए इससे नेक्स्ट चेन में हमें एक हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, सिंगल हाफ क्रोशिया करेंगे। देखिए इस तरीके से लेकर के एक हाफ क्रोशिया कर दिया। तो नेक्स्ट चेन में भी हमें इसी तरीके से हाफ क्रोशिया करना है।
तो हर एक चेन में हमें यहाँ पर एक सिंगल हाफ क्रोशिया बनाना है। इसी तरीके से हम अपनी पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। इस रो में हमें कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ एक हर एक चेन में एक एक सिंगल हाफ क्रोशिया लेते हुए जाना है। देखिए हर एक चेन में मैंने यहाँ पर एक एक सिंगल हाफ क्रोशिया बना रही हूँ। तो इसी तरीके से अपने रो को हम कंप्लीट कर लेते हैं पूरी। तो चलिए कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ आगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने रो को कंप्लीट कर लिया है एक सिंगल क्रोशिया से। ये देखिए हमने पूरी रो कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पर जो हमने स्टार्टिंग में दो चेन बनाई थी उसकी फर्स्ट चेन में इसको हम स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पर अब हम चेन बना लेंगे। देखिए हम यहाँ पर एक, एक चेन हमने बना ली है। नेक्स्ट हम देखिए नेक्स्ट चेन में हम यहाँ पर अब एक हाफ क्रोशिया देखिए इस तरीके से बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में हमने एक और हाफ क्रोशिया बनाया, अब फिर से नेक्स्ट चेन में एक हाफ क्रोशिया बनाया। तो इस तरीके से हमने देखिए तीन हाफ क्रोशिया हमने बनाए हैं। तो इसके बाद हम चेन लेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात। देखिए सात चेन लेने के बाद नीचे से हम छः चेन स्किप करेंगे, सिक्स काउंट करेंगे, one two three four five six. Seventh chain में हमें फिर से एक सिंगल क्रोशिया करना है। देखिए यहाँ पर हमने सिक्स चेन में सिंगल क्रोशिया किया, फिर इससे नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया किया, फिर एक नेक्स्ट चेन में फिर से सिंगल क्रोशिया करेंगे। तो हमें इसी तरीके से राउंड को हमें कंप्लीट करना है। देखिए तीन सिंगल क्रोशिया से हमने स्टार्ट करे थे, तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, सेवन चेन बनाएंगे, सेवन चेन बनाने के बाद सिक्स चेन नीचे से स्किप करेंगे, सेवन्थ चेन में सिक्स चेन स्किप करके सेवन्थ चेन में हाफ क्रोशिया बनाएंगे। हाफ क्रोशिया यहाँ से हम तीन बार बना लेंगे और इसी तरीके से रो को कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारे लूप बन करके तैयार होंगे। तो पूरे राउंड को कंप्लीट करते हैं। तो देखिए पूरे राउंड को मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। देखिए यहाँ मैंने सेवन चेन ले ली है। सेवन चेन के बाद सिक्स स्टिचेस हम यहाँ से काउंट करेंगे। देखिए A one two three four five six और सेवन जो हमने दो यहाँ पर चेन बनाई थी, दो के फर्स्ट चेन में हम इसको यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको ज्वाइन कर दिया और ये राउंड हमारा इस तरीके से कंप्लीट होगा। ये देखिए इस तरीके से ये लूप बन करके हमारे रेडी हो गए हैं। अभी देखिए जो हमने यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से ये राउंड बनेगा। अब यहाँ पर हमने तीन सिंगल क्रोशिया बनाए थे और ये लूप बनाए थे, तो हमें इस लूप में आना है। अंदर हम यहाँ से काम स्टार्ट करेंगे अपना। तो यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच से यहाँ पर लूप के अंदर आ जाऊँगी। तो देखिए स्लिप स्टिच से मैं यहाँ तक आ गई हूँ। अब इसके अंदर मैं राउंड के अंदर आऊँगी। यहाँ से ये देखिए इससे इस तरीके का स्टिच लेके मैं यहाँ पर अपने लूप के अंदर आ गई हूँ। तो यहाँ पर हम देखिए चेन बनाएंगे। तो यहाँ पर हम चेन बनाएंगे, तीन तीन चेन हमने यहाँ पर बना दी। देखिए तीन चेन बनाने के बाद फिर से हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो हो गए हैं, देखिए दो काउंट करेंगे हम इसको। फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन, चार बार डबल क्रोशिया और ये पाँच, पाँच बार डबल क्रोशिया और ये छः और ये सात। तो देखिए सात बार डबल क्रोशिया हमने बना लिया है यहाँ पर। अब एक चेन लेंगे, देखिए सात बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक चेन हम यहाँ पर लेंगे। एक चेन लेने के बाद दोबारा से हम यहाँ पर सेम लूप में सात बार और डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, छः और ये सात। तो देखिए सात बार डबल क्रोशिया हमने यहाँ पर बना लिए, सात यहाँ और सात इस साइड, और बीच में एक चेन हमने बनाई है। अब नीचे देखिए हमने जो ये तीन डबल क्रोशिया बनाए थे, इसके हम सेंटर वाले डबल क्रोशिया में इसमें ये देखिए जो हमारा नीचे वाली जो चेन बनाई थी सिंगल क्रोशिया की, उसके सेंटर वाले क्रोशिया में से हम सेंटर वाली चेन में से लेकर के इस तरीके से हम स्लिप स्टिच कर देंगे, सॉरी सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर हम नेक्स्ट हम अपने लूप में जाएंगे, यहाँ पर डबल क्रोशिया से स्टार्ट करेंगे। तो सेम प्रोसीजर करेंगे, seven double crochet single chain, seven double crochet, और फिर इसी तरीके से करेंगे तीनों लूप, तीनों सिंगल क्रोशिया में से सेंटर वाले सिंगल क्रोशिया में आकर के हमें ज्वाइन कर देना है। तो इसी तरीके से रो को कंप्लीट करेंगे, पूरी रो इस तरीके से ये वाली लूप हम कंप्लीट करेंगे। चौदह बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर सेंटर वाले सिंगल क्रोशिया को यहाँ पर ला करके ज्वाइन कर देंगे। तो इसी तरीके से पूरे रो को हम कंप्लीट करते हैं। तो देखिए रो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। ये देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन आ जाएगा हमारा। ये देखिए तो ये लास्ट मैंने ये लूप कंप्लीट करी है। तो यहाँ पर ये देखिए हम कैसे स्टिच करेंगे इसको। यहाँ पर देखिए जो हमने फर्स्ट अपने ये तीन की चेन हमने यहाँ पर बनाई थी, पहले तो हम इसको यहाँ पर सेंटर वाले सिंगल क्रोशिया और जो हमारे नीचे वाली रो है उसमें से लेकर के इसको सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। और फिर जो हमने यहाँ पर तीन चेन बनाई थी उसकी फर्स्ट चेन में जा कर के इसको यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पर ये रो भी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। तो यहाँ पर ये येलो धागे को हम यहाँ पर कट कर देंगे अब। तो यहाँ पर ये येलो धागा मैं कट कर देती हूँ। अब यहाँ पर नेक्स्ट वूल हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे अपनी। नेक्स्ट देखिए हम यहाँ पर ग्रीन कलर का धागा यूज़ करेंगे अब। तो ग्रीन वूल मैंने ले ली है यहाँ पर। यहाँ से स्टार्ट करेंगे साइड से ही। ये देखिए हम यहाँ से किस तरीके से देखिए स्टार्ट करेंगे। देखिए जो मैंने सेंटर में यहाँ पर ज्वाइन करा है हर एक यहाँ पर जो हमने जोड़ा था, देखिए पीछे की साइड हमारा ये देखिए इस तरीके से एक धागा निकलेगा। जैसे हमने सेंटर में जोड़ा है। सबसे पहले हम इस पर नॉट लगा लेते हैं धागे पर ग्रीन कलर के। देखिए जो हमने फर्स्ट यहाँ पर हर एक सेंटर थर्ड जो हमारी यहाँ पर सिंगल क्रोशिया थे उसमें हमने ज्वाइन करा था हर एक लीफ को। तो अब जो हमारे सेंटर में हमने जोड़ा था पीछे की साइड से हमें देखिए इस तरीके से एक धागा नज़र आएगा। तो यहाँ से हम यहाँ पर ये स्टार्ट करेंगे धागे को। सबसे पहले हम इसमें नॉट लगा लेते हैं स्टार्ट करके धागे को। धागा स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले इसको नॉट लगा लेते हैं हम यहाँ पर। तो देखिए नॉट मैंने लगा ली है। ये ग्रीन वाला धागा भी अच्छी तरीके से नीचे की साइड से हम खींच लेंगे। और यहाँ पर मैंने तीन चेन बना ली है। नॉट लगाने के बाद तीन चेन मैंने यहाँ पर बनाई है। देखिए तीन चेन बनाने के बाद एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, पाँच चेन और बनाएंगे हम यहाँ पर। देखिए एक हमने अपने डबल क्रोशिया के हाइट की तीन चेन ली थी, उसके बाद हमने फाइव चेन ली है। फाइव चेन लेने के बाद हम सेम इसी जगह पर फिर से एक डबल क्रोशिया बना देंगे। सेम प्लेस पर लेकर जाएंगे, ये देखिए सेम जगह पर जा करके एक बार हम और यहाँ पर डबल क्रोशिया बना देंगे। तो, तो यहाँ पर ये देखिए हमारा ये वी टाइप का एक ये लूप बन करके तैयार हो जाएगा। तो इसके बाद हम फिर से चेन लेंगे, एक दो तीन और ये चार। देखिए चार चेन लेंगे। चार चेन लेने के बाद ये देखिए जो हमने ये लूप बनाया था इसमें हमने एक चेन का स्पेस बीच में रखा था। तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से लेंगे, इसको इस तरीके से फोल्ड करके बैक साइड से हम लेंगे और एक सिंगल क्रोशिया से यहाँ पर इसको ज्वाइन कर देंगे। तो इसके बाद फिर से चार चेन लेंगे। यहाँ तक आने के लिए हमने चार चेन ली है, फिर से चार चेन लेंगे। देखिए चार चेन लेने के बाद फिर से हमारा जो थर्ड हमने तीन लूप में हमने यहाँ पे ज्वाइन करा था, सेंटर वाले लूप में बैक साइड पर इसको अंदर की साइड से ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के बाद फिर से वही हम प्रोसीजर करेंगे, तीन चेन लेकर के फाइव चेन लेंगे और फिर एक डबल क्रोशिया बना देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये फाइव चेन ले ली। फाइव चेन बनाने के बाद सेम प्लेस पर फिर से एक यहाँ पर डबल क्रोशिया बना देंगे। देखिए डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर से हम क्या करेंगे, चार चेन लेंगे। तो इसी तरीके से पूरी रो को हम अपनी कंप्लीट करेंगे। चार चार चेन हम सेंटर वाले इसमें लीफ में आने के लिए लेंगे और हमने वी यहाँ पर लूप तैयार करने हैं। सारा काम हमारा देखिए बैक साइड पर ही होगा। तो यहाँ पर हम फिर से इस वाली लीफ से देखिए जो हमारा स्पेस है इस तरीके से क्रोशिया डाल करके बैक साइड से यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया से इसको अटैच कर देंगे। फिर हम यहाँ पर दोबारा से फोर चेन ले लेंगे। फोर चेन लेने के बाद फिर से हम जो हमारे तीन सिंगल क्रोशिया थे इसके सेंटर वाले लूप में जा कर के इसको सिंगल क्रोशिया से अटैच कर देंगे। और फिर से हम इसमें एक वी लूप जो हमारा जो हमने बना करके रेडी करे हैं उसको कंप्लीट करेंगे। तो इसी तरीके से पूरी रो को हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर अब मैं आपको दिखाती हूँ आगे क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने राउंड को कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए हमारा बैक साइड का जो हमने वर्क ग्रीन कलर से लूप तैयार करे हैं। तो देखिए लास्ट में मैंने यहाँ पर इसको ज्वाइन करा है। तो ज्वाइन करने के बाद हम यहाँ पर चार चेन लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। देखिए चार चेन लेने के बाद जो हमने फर्स्ट वी लूप हमने बनाया था और उसमें तीन चेन की हमने बनाई थी स्टार्टिंग में, तो इसकी थर्ड चेन में जा कर के इसको हम यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये राउंड पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इस तरीके से लूप बन करके हमने तैयार कर दिए। देखिए हम इसके सेंटर में जाएंगे इस लूप के, यहाँ पर एक हम तीन की चेन बना लेंगे, एक, दो और ये तीन। देखिए तीन चेन हमने यहाँ पर बना ली। अब हम यहाँ पर फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया एक ये काउंट होगा हमारा और एक ये दो। हम पांच बार डबल क्रोशिया और यहाँ पर बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पांच बार डबल क्रोशिया और मैंने बना लिया है, तो यहाँ पर सिक्स हो जाएगा। और देखिए सिक्स करने के बाद हम यहाँ पर इसकी फ्रंट साइड से क्रोशिया हुक डालेंगे और बैक साइड से अपने इस, अ, स्टिच को खींचेंगे। खींच के इस तरीके से इसको हम आगे की साइड निकाल देंगे। निकालने के बाद इसको एक सिंगल क्रोशिया से यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे। सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन करने के बाद देखिए हम फिर से यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन करेंगे और फिर यहाँ पर हम देखिए इस तरह हमारी लीफ बन करके तैयार होगी। हम फिर से तीन चेन लेंगे, एक सिंगल डबल क्रोशिया के हाइट की, फिर से यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन की चेन, एक डबल क्रोशिया, दो, फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे और फिर से हम यहाँ पर सिक्स टाइम डबल क्रोशिया बना लेंगे। सिक्स टाइम डबल क्रोशिया बनाने के बाद सेम लीफ हम तैयार करेंगे ग्रीन कलर की। ये देखिए हमने सिक्स टाइम बना लिया है। उसकी फर्स्ट चेन से हम फर्स्ट स्टिच से अपने इस वाले लूप को आगे की साइड बैक साइड से खींच करके इस तरीके से कर देंगे और एक सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन कर देंगे। देखिए हमने खींचा यहाँ पर और एक इसको ज्वाइन करेंगे और फिर यहाँ पर अब हम देखिए सेंटर में आएंगे। तो सेंटर बनाने के लिए देखिए हमने इधर दोनों लीफ तैयार कर लिए हैं इस तरीके से। हम फिर से हमें इस लूप में आना है, तो इस लूप में आने के लिए हमें यहाँ पर चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। देखिए सात चेन बनाएंगे हम और सात चेन बनाने के बाद हम फिर से इसी लूप के अंदर आ जाएंगे, एक सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारा पैटर्न बन करके तैयार होगा। और फिर से हम यहाँ पर तीन की चेन ले लेंगे, एक, दो, तीन, और फिर से फाइव टाइम डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो इसी तरीके से हमारा ये पूरा पैटर्न बन करके तैयार होगा। सिक्स हमने डबल क्रोशिया लेने हैं और फिर उसको एक लीफ की तरह तैयार कर देंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये डबल क्रोशिया बना लिए। अब यहाँ से फ्रंट चेन में से हम लेकर के इसको बैक साइड से इस वाले स्टिच को खींच कर देंगे आगे की साइड और एक सिंगल क्रोशिया से जोड़ देंगे। और फिर सेम जगह पर हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे पहले और फिर तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, और फिर से पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से हमारा ये पूरा पैटर्न बन करके तैयार हो जाएगा। पूरे राउंड को हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो देखिए राउंड हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया। राउंड के एंड में हम यहाँ पर आए गए। ये लीफ बन करके ग्रीन कलर की हमारी तैयार हो गई है। अभी देखिए हमने यहाँ पे सेव-, लास्ट में सेवन की चेन भी बना ली है। सेवन की चेन बनाने के बाद देखो हमने जो फर्स्ट लीफ बनाई थी यहाँ पर ग्रीन कलर की, ग्रीन कलर की जो फर्स्ट लीफ हमने यहाँ पर बनाई थी उसकी हम फर्स्ट चेन में जो हमने फर्स्ट थर्ड की तीन की चेन हमने बनाई थी उसकी फर्स्ट चेन में लेकर के इसको यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको ज्वाइन कर दिया। तो यहाँ पर हमारा ग्रीन कलर के धागे का भी वर्क कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर ग्रीन कलर का धागा को भी मैं कट कर देती हूँ। ये देखिए ये इस तरीके से आएगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट हम अपना धागा यूज़ करेंगे, रेड कलर की वूल लेंगे हम यहाँ पर। अब हम देखिए हम यहाँ पर ये यहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ से हमने ग्रीन कलर का धागा कट करा था। और देखिए हम शुरू कहाँ से करेंगे, ये जो हमने येलो कलर की लीफ के बैक साइड से हमने वर्क करा था, इधर इधर की साइड से हम क्रोशिया हुक डालेंगे और एक ये सेवन की जो चेन हमने बनाई थी इसको भी साथ में ले लेंगे और इन दोनों को एक साथ हम यहाँ पर ज्वाइन करते हुए चलेंगे। तो पहले मैं इन दोनों को यहाँ पर एक स्टिच से लॉक कर देती हूँ। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर अपना धागा स्टार्ट कर देंगे, लॉक कर देंगे यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर ये रेड कलर का वूल मैंने शुरू कर दिया, एक दो तीन चार और ये पाँच। देखिए पाँच चेन लेने के बाद हम अपने ग्रीन कलर की लीफ में वर्क करेंगे। तो यहाँ पर ग्रीन कलर के लीफ के सेंटर में हम जाएंगे पांच चेन बनाने के बाद। यहाँ सेंटर से सेंटर में हम यहाँ पर क्रोशिया हुक लेंगे और इसके आगे की साइड से लेंगे और बैक साइड से हम यहाँ पर रेड कलर का धागे को एक सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। देखिए यहाँ पर ज्वाइन कर दिया हमने। अब यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे, एक दो और ये तीन। तीन चेन बनाएंगे। तीन चेन बनाने के बाद फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए दो बार हो गया, इसी तरीके से तीन बार और बनाएंगे। तो पांच बार हमें यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाना है। तीन चार, एक बार और बना लेंगे और यहाँ पर ये हो गया पाँच। पांच बार हमें डबल क्रोशिया यहाँ पर बनाएंगे और इसी तरीके से वर्क करेंगे जैसे हमने ग्रीन कलर की लीफ में यहाँ पर वर्क करा था। तो इसको स्टिच को हम बैक साइड से खींचते हुए इस तरीके से इसको लॉक कर देंगे। तो ये सिंगल क्रोशिया से हमने यहाँ पर इसको वर्क कर दिया। एक दो तीन, तीन चेन ले लेंगे। तीन चेन लेने के बाद हम यहाँ पर सेंटर में फिर से सेम इसी तरीके से लीफ बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया करेंगे, एक चार बार और बना लेंगे। इसी तरीके से हम अपने वर्क को करेंगे जिस तरीके से हमने ये फर्स्ट रेड कलर की लीफ बनाई है। पांच बार डबल क्रोशिया बना करके एक बार और बना लेंगे। देखिए पांच हमारे यहाँ पर डबल क्रोशिया हो गए। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, पांच बार डबल क्रोशिया बनाने के बाद इसको हम, ये देखिए हमने जो फर्स्ट हमने डबल क्रोशिया बनाया था, इसके हम फर्स्ट चेन से फ्रंट की साइड से इसको बैक साइड से इस धागे को इस तरीके से खींचेंगे, खींच करके आगे की साइड ले आएंगे तो और एक सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से ये लीफ बन करके हमारी रेडी हो जाएंगी। तो अब देखिए हम यहाँ पर फिर से इधर की साइड हम बैक साइड से जो हमने यहाँ पर सेवन की चेन और सेंटर में जोड़ा था यहाँ पर, तो इसी तरीके से हम यहाँ पर वर्क करेंगे। पांच चेन बना करके पांच चेन बनाएंगे, फिर हम इसी सेंटर में जाएंगे, बैक साइड से इस वाले होल में लेकर के सेवन की चेन साथ में लेंगे और इन दोनों को एक सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। फिर से हम यहाँ पर फाइव चेन लेंगे और फिर हम ये दोनों ग्रीन लीफ में, में जा कर के इसी तरीके से अपने वर्क पूरा करेंगे। फिर से हम इसी सेंटर में आ गए हैं, तो सेम इसी तरीके से ये फिर से हम रेड कलर की लीफ रेडी कर देंगे। सिंगल क्रोशिया बना बनाने के बाद डबल क्रोशिया बनाएंगे फाइव टाइम, पांच बार डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर से हम इसी तरीके से लीफ कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरीके से लीफ बन करके तैयार हुई है जैसे हमारी, तो इसी तरीके से हम इसको भी बनाएंगे। फर्स्ट चेन में लेकर के इसको हम कंप्लीट करेंगे, एक और बना लेंगे। तो देखिए फाइव हमारी हो गई है ये। अब फर्स्ट चेन से लेकर के इसको बैक साइड से इस लूप को खींच लेंगे आगे की साइड। तो ये देखिए लीफ हमारी इस तरीके से बन जाएंगे। फिर से तीन चेन लेंगे, एक दो तीन। तो देखिए इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे पूरे राउंड को। तो देखिए इसी तरीके से मैंने ये रेड कलर की लीफ बना करके भी कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए ये रेड कलर का। इसके बाद मैंने ये देखिए पांच चेन भी बना ली है इसमें। पांच चेन बनाने के बाद जहाँ से देखिए हमने वर्क अपना शुरू करा था उसी होल में इसको हम स्लिप स्टिच से देखिए उसी होल में जा कर के हम इसको सॉरी सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे रेड कलर का धागे का भी वर्क कंप्लीट हो जाएगा। एक चेन लेकर के इस धागे को कट कर देंगे।
ये धागा मैंने कट करके निकाल दिया। ये देखिए देखिए इस तरीके से आएगा ये। अब यहाँ पर हम येलो धागे का काम अपना स्टार्ट करेंगे फिर से। और ये देखिए हम यहाँ ये किधर से स्टार्ट करना है हमें। यहाँ पर ये देखिए जो हमने ज्वाइन करा था यहाँ पर रेड कलर का धागा सेंटर में, वहाँ से हम इसको स्टार्ट करेंगे। यहीं से red colour sorry yellow colour के वूल में हम अपना पहले सबसे पहले नॉट लगा लेते हैं। रेड और येलो कलर का धागा ये देखिए दोनों को एक साथ लेते हुए हम चलेंगे तो ये दोनों एक साथ हाइड भी हो जाएंगे। सबसे पहले हम इसमें एक नॉट लगा लेते हैं। तो यहाँ पर नॉट लगाने के बाद अभी देखिए जो हमने फाइव की चेन हमने बनाई थी, यहाँ पर इसके सेंटर में हम आ जाएंगे। यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पर हम वर्क अपना स्टार्ट करेंगे। तो इसके फाइव की चेन में पहले हमें देखिए तीन चेन बना लेंगे, तीन की एक सिंगल क्रोशिया के हाइट की हमने चेन बना ली है। यहाँ पर एक हमारा एक ये डबल क्रोशिया काउंट होगा, एक ये, और यहाँ पर हम सेवन टाइम और डबल क्रोशिया बना लेंगे। दो, देखिए सेवन टाइम्स हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया बना लिए। सेवन टाइम डबल क्रोशिया बनाने के बाद ये देखिए जो हमारी रेड कलर की लीफ है इसको हम देखिए इस तरीके से पकड़ेंगे और इनके दोनों धागों के सेंटर से इस तरीके से लेकर के इसको एक सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। देखिए इस तरीके से आ गया। अब हम ये सेंटर की चेन में आ गए हैं। सेंटर की चेन में भी हमें यहाँ पर एट टाइम्स डबल क्रोशिया बनाने हैं। यहाँ पर फिर से हम एट टाइम्स डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए मैंने फिर से यहाँ पर एट टाइम्स डबल क्रोशिया बना लिया है। तो देखिए हमने जो रेड कलर की लीफ पहले जैसे हमने यहाँ पर लॉक करा था, बैक साइड से नीचे की साइड से क्रोशिया हुक लेकर के धागे को इस तरीके से सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। फिर से हम चेन में आ गए हैं फाइव की, तो इधर भी हम फिर से एट टाइम्स डबल क्रोशिया बना लेंगे।
तो देखिए यहाँ पर भी मैंने एट टाइम्स डबल क्रोशिया बना लिए। अभी देखिए हमारी जो फर्स्ट हमने लीफ बनाई थी येलो कलर की, इसके बीच में जो हमने एक सिंगल एक चेन हमने बनाई थी, इसके फ्रंट साइड से इस साइड से आगे की साइड से क्रोशिया हुक डालेंगे और जो ये रेड कलर के धागे से हमने यहाँ पर सेंटर में लॉक करा था, सिंगल क्रोशिया करा था, इस हुक को साथ में लेकर के यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए हमारे इस तरीके से ये पैटर्न बन करके कंप्लीट होता जाएगा। तो देखिए एक बार और देखिए, यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एट टाइम्स इधर बनाएंगे डबल क्रोशिया और एट टाइम्स हम देखिए इस तरीके से कंप्लीट करते हुए जाएंगे। आठ बार हम इधर बनाएंगे, फिर इन दोनों लीव्स को ज्वाइन कर देंगे, फिर आठ बार इधर बनाएंगे, फिर इधर आठ बार बनाएंगे, दोनों लीव्स को ज्वाइन कर देंगे, फिर इस लीफ को लेकर के सेंटर से इस तरीके से जोड़ देंगे। तो इसी तरीके से हम पूरे पैटर्न को कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए राउंड को मैंने कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर राउंड के एंड में हम यहाँ पर आ गए हैं। देखिए आठ बार यहाँ पर मैंने इसको यहाँ पर डबल क्रोशिया बना लिया है। अभी देखिए लास्ट लीफ जो हमारी बची है येलो कलर की, ये देखिए इस तरीके से बन करके तैयार होगा। ये फर्स्ट लीफ जो हमारी बनी है यहाँ से फर्स्ट चेन में लेकर के इसको ज्वाइन कर देंगे यहाँ पर इस तरीके से। और जो हमने यहाँ पर तीन की चेन फर्स्ट में स्टार्टिंग में बनाई थी, इसमें ले जा कर के इसको स्लिप स्टिच से इस तरीके से ज्वाइन कर देंगे। तो ये पैटर्न बन करके हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर हम अपने येलो धागे को भी कट कर देंगे तो हमारी ड्रेस यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हमारी ड्रेस बन करके कंप्लीट हो जाएगी। देखिए बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन करके तैयार होगा। देखिए बनाना भी इसको बहुत ही इजी है, एकदम इजी तरीके से बना करके आप इस तरीके की पोशाक अपने गोपाल जी के लिए तैयार कर सकते हैं। ये देखिए कितना इजी पैटर्न है इसको बनाना और ड्रेस भी एकदम से बहुत ही ब्यूटीफुल बन करके तैयार होगी। तो आई होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे और ये laddu gopal ji की आपको ड्रेस अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ब्यूटीफुल सी ड्रेस के साथ। Thank you, thank you for watching my video.